सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर। यहाँ हम बात करेंगे NEET exam 2021 exam dress code क्या होगा, जो NTA ने जारी किया ड्रेस कोड। लड़कियों के लिए हाई हील्स, लड़कों के लिए फुल शर्ट पर बैन कर दिया, ज्वेलरी और बाकी काफ़ी ज़्यादा चीज़ों पर बैन किया है कि वो आप सभी चीज़ें जो है सेंटर पर पहनकर नहीं आ सकते। तो आइए उन सभी चीज़ों को एक एक करके देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ों को बैन किया गया है नीट यानी NTA की तरफ से कि आप नीट एग्ज़ाम में वो पहनकर नहीं जाएंगे। तो आइए चलते हैं, बाकी सब चीज़ों को समझते हैं। उससे पहले अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। देखिए यहाँ सबसे अच्छा छात्राएँ छात्राएँ परीक्षा केंद्र पर कोई भी ज्वेलरी पहनकर नहीं जा सकती। इसके अलावा कोई मेटल की चीज़ या कम्युनिकेशन टूल ले जाने की अनुमति नहीं होगी, यानी वो ना तो ज्वेलरी पहन के जा सकती हैं, पहली बात यहाँ पर यह है, और कोई भी मेटल की चीज़ भी वो नहीं ले जा सकती हैं। परीक्षा हॉल में प्रवेश से पहले परीक्षार्थियों की तलाशी ली जाएगी। कोविड नाइन्टीन का जो प्रोटोकॉल के चलते फेस मास्क और ग्लव्स पहनकर आना अनिवार्य है। आपको ग्लव्स भी पहनने हैं और फेस मास्क। सभी छात्रों को परीक्षा केंद्र पर समय से आधा घंटा पहले पहुंचना होगा। इसी तरीके से यहाँ पर अगर बात की गई तो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने पुरुष अभ्यर्थी परीक्षार्थियों के लिए जो सलाह दी है उसमें कहा है कि जो है एग्ज़ाम के दिन फुल स्लीव्स यानी पूरी बाँह की शर्ट्स और लड़कियों के लिए कढ़ाई और आउटफिट्स फुल ब्रॉन्ज एंड बड़े बटन वाले कोई भी कपड़े वो ना पहन सक पहने, ये सलाह दी गई है। इसके अलावा हाई हील्स और शूज सैंडल और बिग पॉकेट वाली जीन्स भी पहनकर सेंटर पर ना आए। जो है शूज सैंडल्स या बिग पॉकेट की जो है जीन्स उसे भी पहनकर आपको नहीं जाना है। इसके अलावा आप देख सकते हैं यहाँ पर और चीज़ें मेंशन की गई हैं जिसे आप देख ध्यान रखें कि ज्वेलरी में जैसे गहने, झुमके, नोज रिंग्स, अंगूठी, पेंडेंट्स, हार, कंगन, पायल पहनकर अनुमति जाने की नहीं है। और वहीं NTA ने लड़कों के लिए आधी बाजू की शर्ट, टी शर्ट पहनकर सेंटर पर आने के लिए कहा है, यानी आधी बाजू की जो शर्ट, टी शर्ट पहनकर जाना है उससे आप जा सकते हैं। परीक्षा के दिन हल्के कपड़े पहनकर ही आने को कहा गया है। इसके अलावा जिप पॉकेट, बड़े बटन, कढ़ाई वाले कपड़े पहनने की अनुमति नहीं होगी। तो इस तरीके का एक ड्रेस कोड यहाँ पर जारी किया गया है। और यहाँ पर कहा गया कि लड़के जो है सिंपल पैंट ट्राउजर पहनकर ही आने की अनुमति दी गई है उन्हें। और उसके बाद परीक्षा केंद्र पर बंद जूते पहन कर नहीं आ जाना है, बंद जूते आप पहनकर नहीं जा सकते हैं। पतले सोल के हवाई साथ हवाई चप्पल या अन्य सिंगल शूज पहनकर अनुमति है। आप परीक्षा हॉल में बाहर को जूते उतारने होंगे और साथ ही सैनिटाइज़र लेकर अनुमति, अगर आप जूते पहनकर जाएंगे तो आपको बाहर ही उतार देना होगा। इस तरीके की चीज़ें हैं यहाँ पर। और यहाँ बताया गया कि परीक्षा कक्ष में 12 से ज़्यादा अभ्यर्थी नहीं बैठेंगे। परीक्षा केंद्र पर स्टूडेंट्स को मास्क, सैनिटाइजर दिए जाएंगे और परीक्षा मास्क, सैनिटाइजर, हैंड वॉश को अनिवार्य किया गया है। सैनिटाइजर, हैंड वॉश परीक्षा हॉल में भी रहेगा। सभी परीक्षा केंद्रों को परीक्षा से पहले ही, परीक्षा के बाद दो बार सैनिटाइज किया जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों को महत्वपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। आप इसी तरीके से जाइए जिससे वहाँ पर कोई वाद विवाद की स्थिति ना उत्पन्न हो और आप आसानी से पेपर बिना तनाव के दे सकें। तो इसी के साथ गुड लक, धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट करिए और बताइए और अपने दोस्तों तक भी शेयर करिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।